हमारे जो समाज के जो सभी लोग हैं, जिसको वोट देते हैं उसकी सरकार बनी जाती है। क्या मतलब है, सौ परसेंट ले लेते हैं या दो परसेंट दे देते, क्योंकि मामा जी ने तो पैर ही काट दिया, समर्थन में कैसे होंगे?
गुस्साए हुए क्यों हैं?
गुस्सा तो सरकार से गुस्सा है, आपसे गुस्सा नहीं है।
यहाँ सारी चीज़ें कमीशन पे ही चल रही हैं। कोई भी बिजनेस करना चाहे तो उसमें कमीशन, लोन ले तो कमीशन।
खरीदने की पावर रखते हैं।
जी और खरीदा था, खरीदा ही तो था विधायकों।
क्यों लग रही है कांग्रेस?
तो कांग्रेस से देखना चाहते हैं बीस साल बाद क्या होने वाला।
जो दारू बेचता है वही हॉस्पिटल खोलता है।
डबल इंजन की सरकार बताते हैं इसको।
डबल नहीं, इसको ट्रिपल बोलो, डबल नहीं ट्रिपल बोलो, एक और इंजन लगाए युवा तो इसको कोई इंजन ही नहीं बताएंगे, बिना इंजन की सरकार है।
चुनावी यात्रा।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। इस वक्त हम भोपाल से तकरीबन 500 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद हैं और ये विधानसभा है सुवावली और जिला मुरैना में मौजूद है इस वक्त, और तमाम लोगों से बातचीत करेंगे। जरा गांव का नाम बता दीजिए।
जतावर।
हैं?
जतावर।
जतावर। तो जतावर के लोग हमारे साथ मौजूद हैं और नया इलाका है, नया जिला है और नया माहौल है, तो तमाम लोगों से बातचीत करेंगे क्या कुछ माहौल है इस बार चुनाव को लेकर, किसकी जो है वो विजय होने वाली है, किसका जो है वो डंका बजने वाला है इस बार चुनाव में। ये क्या माहौल है चुनाव का इस बार?
चुनाव का माहौल यही है कि एमपी के अंदर कांग्रेस की सरकार बनेगी, क्योंकि नए लड़के, युवा लड़के हैं, वो कांग्रेस के समर्थन में है।
हाँ। अच्छा, क्यों मामा जी के समर्थन में नहीं है?
हाँ, यही है। मामा जी के समर्थन में तो इसलिए है क्योंकि मामा जी ने तो पैर ही काट दिए, और समर्थन में कैसे होंगे?
कैसे पैर काट दिए भैया?
क्यों काट दिए? नौकरी नहीं मिल रही है पढ़ाई के लिए। आ, कोई भी सरकारी स्कूल में चला जाए तो कोई पढ़ाई के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। मास्टर आते हैं बारह बजे, दो बजे, तीन बजे, अपने अपने मन से आएंगे, अपने मन से चले जाएंगे। अगर सरकार सही तरीके से काम करेगी तो ना तो किसी आ, टीचर की कोई वो है, क्योंकि वो तो टाइम टू टाइम उसको सैलरी मिलती है, ड्यूटी देता है। और जहाँ पे प्राइवेट लड़कों को आ, जिसकी नौकरी नहीं लग रही है उसको प्राइवेट सेक्टर में दस हज़ार की नौकरी भी नहीं मिल रही है।
सिंधिया जी का ये गढ़ माना जाता है, है ना?
सिंधिया जी का गढ़, जब हम सिंधिया जी के साथ में थे, जब वो कांग्रेस में जब वो कांग्रेस में थे तब हम हमारा पूरा सपोर्ट था, लेकिन उन्होंने पार्टी चेंज कर दी, उन्होंने अपना बाप चेंज कर दिया, तो इसलिए पार्टी चेंज कर दी, क्योंकि उन्होंने उन्होंने जो पिताजी थे उन्होंने कभी भी किसी पार्टी को समर्थन नहीं दिया था, वो कांग्रेस में ही थे और कांग्रेस में ही थे।
अच्छा, थे आप?
अब उन्होंने बीजेपी थाम ली, क्योंकि उनको तो पार्टी, उनको सीट चाहिए और गद्दी चाहिए, और बीजेपी में मिल गई गद्दी, वहाँ पर ले लिया। अगर वो कांग्रेस पार्टी उनको मुख्यमंत्री बनाती या फिर मुख्यमंत्री बनाती तो वो कांग्रेस पार्टी में ही रहते थे सिंधिया जी।
अच्छा।
हाँ, ये था, गद्दी के वजह से गए हैं।
अच्छा, गद्दी के वजह से गए। अच्छा।
और आज के ज़माने में आदमी सबसे ज़्यादा गद्दी के पीछे पड़ता है, ये रहता है।
अच्छा।
हमारा पूरा समर्थन नए युवाओं का, और वैसे तो हमारे पूरे जतावर गांव की पंचायत है, इसमें पूरे में सबसे ज़्यादा अगर हमारे जो समाज के जो सभी लोग हैं, बाकी ये सब जिसको वोट देते हैं उसकी सरकार बनी जाती है।
अच्छा।
जनता भी ये बात है, क्योंकि हमने अब तक का इतिहास देख लिया, बिल्कुल एक तरफा चलता है।
अच्छा, अच्छा, एक तरफा रुझान चलता है।
अगर हमने एक बार ये सोच लिया कि सरपंची पे हमें ये सरपंच बनाना है तो वही बना के रहते हैं। और अब की बार भी हमने सत्तर साल का पहली बार जब से हमारा भारत का संविधान बना हुआ है, जब से हमारे जतावर गांव में, हमारे जो गांव के इलाके में कोई भी सरपंच नहीं बना था, लेकिन हमारे नए युवाओं ने और हमारे घर चाचा ताऊ सही भैया बंधुओं ने सभी ने साथ दिया और हमारे जतावर गांव में खुद सरपंची ले ली।
मामा की घोषणाओं पे कितना भरोसा हो रहा है आप लोगों को? चूंकि
मामा की घोषणा है, क्योंकि ये चुनाव का माहौल है, मामा नहीं कोई भी हो, मामा हो या मौसा हो, सभी को ऐसी घोषणा करते हैं। जब चुनाव निकल जाएगा तो कोई भांजा नहीं है, कोई कोई
अच्छा सर, साढ़े चार सौ के सिलेंडर और ढाई सौ रुपए अकाउंट में, इसको लेकर बड़ी बातें चल रही है।
नहीं, कुछ नहीं। वो चार, अगर वो साढ़े चार सौ का नहीं, अगर फ्री में भी सिलेंडर दे दोगे तो उससे कोई घर नहीं चलने वाला है, क्योंकि सिलेंडर के नहीं मिल रहा है।
अच्छा, मिल रहा है साढ़े चार सौ में?
सिलेंडर के सिलेंडर के प्लस में और भी तो काम है। सिलेंडर अगर दे दोगे तो क्या हो जाएगा? ये लड़कियां और जो माता बहना है बहुत परेशान है, ये आग लगा के सिलेंडर को साथ ही निपट जाएंगी अगर सिलेंडर ज़्यादा फ्री में बांट दिया तो।
अच्छा, लाडली बहन,
सिलेंडर की भी लिमिट होती है, कोई भी काम हो, अगर सिलेंडर के साथ साथ सब चीज़ देना चाहिए, दाल है, कोई भी है, महंगाई है, महंगाई तो महंगाई होती है। जीएसटी आज तक हमने सुना नहीं था, जिस जीएसटी का जिस जीएसटी का हमें सामना करना पड़ रहा है।
अच्छा, इतना गुस्साए हुए क्यों हैं?
गुस्सा तो सरकार से गुस्सा है, आपसे गुस्सा नहीं है। हम सरकार से गुस्सा है, हम बीजेपी सरकार से गुस्सा है, क्योंकि इन्होंने जो भी काम किया है जो बिल्कुल जनता के हित में एक परसेंट भी नहीं किया है।
अच्छा,
जिन्होंने जो भी किया है अपनी कोटियां बनाने के लिए किया है।
बीस साल से जो सरकार चली आ रही है, अट्ठारह साल लगभग हो गए हैं, कुछ तो ऐसा काम किया होगा जनता बार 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 रिपीट किया उनको।
तो तो एक दो परसेंट काम को कौन देखता है?
अच्छा,
आप बाकी इंसान है नब्बे परसेंट काम को देखता है। मैं तो खुद का विकास देखता हूँ, मेरे गांव में जो भी विकास हुआ है हमारे जो समाज के लोगों ने किया है, क्योंकि समाज के लोगों ने सरपंच बनाया था जो कि रोड हो गई, इस पर अपन टाड़े हैं।
अच्छा, सरकार ने नहीं बनाया।
बाकी और हाँ बिल्कुल कोई सरकार का वो नहीं, सरपंच के फंडे में आता है और सरपंच ने ये बना दिया, और वो भी हमारा सरपंच था, कल भी तो कोई सरपंच था, उन्होंने ये रोड किया, उस पर कोई मरम भी नहीं डलवाई थी और चार चार बार पैसे निकाल लिए, वो भी था, लेकिन उसका नाम लेने से क्या हो रहा है ये तो सबको पता है।
अच्छा ये बताइए, डबल इंजन की डबल इंजन की सरकार बताते हैं इसको।
डबल नहीं, इसको ट्रिपल बोलो, डबल नहीं ट्रिपल बोलो, एक और इंजन लगा दो, क्योंकि विधायक नहीं इनके घर घर के वो हैं।
अच्छा, अच्छा, विधायक भी है। अच्छा, अच्छा,
ये डबल इंजन की कुछ नहीं है, ये डबल पावर ये तो आदमी नाम दे ही देता है, क्योंकि नए युवा तो इसको कोई इंजन ही नहीं बताएंगे, बिना इंजन की सरकार है, जिसने जिसको धक्का दे दिया उसको उस साइड को चल।
अच्छा, अच्छा,
जनता अगर समर्थन कांग्रेस को देगी और हमें पूरा सहयोग है, हमें विश्वास है कि एमपी के अंदर कांग्रेस को लाएंगे।
अच्छा, एक चीज और, विपक्ष किसका पलड़ा भारी है?
इस इस साल कांग्रेस का पलड़ा भारी है।
क्यों लगता है कांग्रेस का पलड़ा भारी है भैया?
कांग्रेस का पलड़ा इसलिए भारी है क्योंकि इन्होंने घोषणा की है, इनके बूते सरकार तो चला रही है घोषणाओं के बल पे, लेकिन हर चीज़ को निजी कंपनियों को सौंप रही है।
अच्छा, अच्छा,
इनके पास सफर संभल क्या रहा है?
अच्छा,
ये तो जो पूंजीवादी लोग हैं उनको ही वो सरकार चला रहे हैं, ये क्या चला रही है? इसमें
लाडली बहना योजना कैसे देखते हैं?
लाडली बहना योजना उन्होंने चलाई है, लेकिन उससे ज़्यादा महंगाई तो बढ़ा दी।
अच्छा,
उससे पहले दाल सौ रुपये किलो थी, आज मार्केट में डेढ़ सौ रुपये किलो का भाव।
अच्छा,
हर चीज़ में महंगाई तो बढ़ा रही है, टैक्स तो वो हम पे ही जा रहा है, फिर वो दे क्या रही है?
अच्छा, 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 ये बताइए, अभी सिलेंडर को लेकर घोषणा की थी मामा ने, कहा था कि भैया सिलेंडर जो है साढ़े चार सौ में और ढाई ढाई सौ रुपये भी मिल रहे हैं सिलेंडर।
वो तो अपनी जेब भर रही है।
सिलेंडर अभी तो किसी को नहीं मिला है, साढ़े बारह सौ का मिला है, पर कहते हैं कि सब्सिडी आ जाएगी, लेकिन सब्सिडी से क्या हुआ, वो तो डायरेक्ट कम करते ना। उन्होंने साढ़े चार सौ का है, साढ़े चार सौ रुपये डायरेक्ट कंपनी वाले लेते, एजेंसी वाले तो तो उसे मानते। अब उन्होंने कह दिया ऐसे तो पहले भी सब्सिडी दी फिर बंद कर दी, तो ये कोई घोषणा तो रही है, वो तो दिखाते हैं देते नहीं है।
तो अभी बताइए, साढ़े चार सौ में सिलेंडर मिला है, आप लोग जो उन्होंने परसों घोषणा की है वो सिलेंडर मिला नहीं मिला?
नहीं मिला, नहीं मिला।
एजेंसी वाले बोला नहीं कि मामा जी ने बोला है?
एजेंसी वालों ने मना कर दिया, या तो आएगी जो सब्सिडी आएगी आपके खाते में, सिर्फ आदेश डला है, हमारे पास कोई आदेश नहीं है।
तो बोला कि जब बोल दिया है मामा जी ने तो आप कैसे नहीं देंगे? क्या कह रहे हैं?
बोला बोला था ना, मामा जी ने बोला है, हमारे हमारे हमने जो माल खरीदा है वो आया है कंपनियों से, वो वहाँ से डाउन आएगा तभी तो हम देंगे।
अच्छा अच्छा, मतलब उनकी मामा जी की बात नहीं मान रहे?
वो वो किसी की बात नहीं मान रहे।
अच्छा, क्या नाम है?
नीरज सिंह चौबे।
हैं? तो चौबे जी, चौबे, तो चौबे जी बताइए क्या माहौल दिखाई दे रहा है इस बार चुनाव को लेकर, किसका पलड़ा भारी है?
नीरज। यहाँ पर तो कांग्रेस लग रही है अब।
अच्छा, कांग्रेस। क्यों लग रही है कांग्रेस?
तो कांग्रेस देखना चाहते हैं बीस साल बाद क्या होने वाला है अब।
अच्छा, देखना चाहते हैं बीस साल बाद क्या होने वाला है।
हाँ।
तो मामा जी पसंद नहीं आए हैं?
नहीं नहीं, जो जो काम किया उन्होंने जो ठीक किया, लेकिन उनके बाद भी जो विपक्षी सरकार है वो भी तो एक ना एक बार बने।
क्यों? अच्छा, मतलब मानते हैं कि Kamalnath को आना चाहिए।
हाँ। कम Kamalnath आना चाहिए।
अच्छा ये बताइए, मामा जी जो घोषणाएं कर रहे हैं कैसे देख रहे हैं उन घोषणाओं को?
घोषणा तो करते हैं लेकिन काम बहुत कम करते हैं वो लोग।
अच्छा, वो कह रहे हैं कि भैया साढ़े चार सौ रुपये में सिलेंडर दे रहे हैं आप, तो उन्होंने घोषणा परसों ही की है ना घोषणा?
हाँ। नहीं, अभी मिला तो किसी को भी नहीं है, अभी किसी को नहीं मिला अभी।
अच्छा, लेने गए थे आप?
आज तो नहीं गए थे, लेकिन कल लेकिन ले आए थे डिलीवरी डिलीवरी वाले, वो मना कर रहे थे।
हाँ। अच्छा, डिलीवरी वाले क्या कह रहे हैं?
तो नहीं तो अभी तो साढ़े बारह सौ का है।
तो उन्होंने आपने बोला नहीं, मामा जी ने बोला साढ़े चार सौ में।
वो कहते कहने कहने तो उनसे क्या होता है।
ये मामा की परसेंट वो हमसे ही लेके हमें ही दे रहे हैं, क्या मतलब है? सौ परसेंट ले लेते हैं, दो परसेंट दे देते हैं, क्या हो जाएगा इसमें?
पचास परसेंट यहाँ सारी चीज़ें कमीशन पे ही चल रही हैं, सारी चीज़ें कमीशन पे ही चल रही हैं।
अच्छा,
यदि हम कोई भी बिजनेस करना चाहे तो उसमें कमीशन, लोन लो तो कमीशन, <coughs> कोई रोजगार खोलो तो कमीशन, और
हाँ, अच्छा,
ब्याज देना पड़े
नहीं तो वे तुम नहीं फंसाए देंगे, फंसाए देंगे जहाँ में जे जा कमी है वो कमी है।
हाँ, अच्छा,
चाहे भले ही भैंस का दूध काट के ले जाए तब भी उसमें कचरा बता देते हैं
अच्छा,
कचरा बता देंगे, पानी बता देंगे।
कि भैंस तुमने तुमने साफ शैम्पू से नहलाई नहीं, इसे सूती कपड़ा से पहुंचा नहीं, डेयरी वाले है।
अच्छा, डेयरी वाले कौन? अच्छा,
तो अब बा में किसी की भैंस झड़का लेना नहवाए तो वो ठंडते ही मच जाएगी। अब भाई भैंसे कहाँ दे देंगे। <laughs>
तो बदलाव चाह रहे हैं।
बदलाव।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो भाजपा की सरकार है ना, सबसे पहले अंधविश्वास और मंदिरों पे फोकस सबसे ज़्यादा कर रही है, क्योंकि आस्था के नाम पे इंसान को इस तरीके से गुमराह किया जा रहा है कि एजुकेशन, शिक्षा तो इंसान देखना ही नहीं चाहता।
अच्छा,
बस आदमी को इतना चाहिए कि उनके,
लेकिन लास्ट में चुनाव जब होता है, आप कह रहे हैं कि बीजेपी आस्था पे ज्यादा फोकस कर रही है, चुनाव के वक्त में लोग उसी पे वोट डालते हैं, मंदिर मस्जिद हिंदुस्तान पाकिस्तान उसी पे वोट करते हैं।
तो प्रॉब्लम तो ये है ना कि क्योंकि वो कहते हैं ना कि जो दारू बेचता है वही हॉस्पिटल खोलता है।
हाँ अच्छा
सीधी सी बात है, मरीज आएंगे वहीं पे तो जाएंगे।
हाँ, और आप भी जानते हो कि अगर हमारी आस्था भगवान में है और हमारा कितना भी बड़ा काम बिगड़ जाए, लेकिन अगर हमारे भगवान को कोई टारगेट लेकर के हमसे कोई बात करे तो हम ऑटोमेटिकली उसकी तरफ झुक जाएंगे।
हाँ अच्छा, इसीलिए ये स्ट्रेटजी है।
हाँ, ये भाजपा का स्टैंडर्ड है जी, क्योंकि स्टैंडर्ड इसलिए है और वो इस बात को भी अच्छे तरीके से जानते हैं कि जो अपना भारत है ना, एट्टी परसेंटेज जनता हिंदू है और हिंदू जी, क्योंकि
अच्छा, हाँ हम्म हाँ इसीलिए वोट ये बताइए, अभी मामा जी की सरकार आपने देखी, चलिए वो तो अलग बात हो गई है ना, वो तो हर जगह चुनाव में चलता रहता है, ये धर्म जाति का मुद्दा, काम पे बात करते हैं। मामा जी की सरकार में कितने काम दिखाई दिए हैं आपको धरातल पे, क्या सोच रहे हैं इस बार चुनाव में?
मामा जी की सरकार काम कर रही है, ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि काम नहीं कर रही, लेकिन काम तो वो काफ़ी हद तक कर रही है।
कितना कर रही है?
क्योंकि देखो, जब Kamalnath जी अपने डेढ़ साल के करियर में अपना बजट नहीं बना पाए और मामा जी से क्या Kamalnath जी टक्कर लेंगे, वो तो Kamalnath जी को खरीदने की पावर रखते हैं जी।
खरीदने की पावर रखते हैं।
और खरीदा था, खरीदा ही तो था विधायकों को, तभी तो सरकार गई थी।
अच्छा, तो लेकिन एक सवाल ये भी आएगा ना कि भैया इतना पैसा आया कहाँ से?
तो ये पैसा आया तो ये तो दुनिया जानती है ना, पूरे भारत की जनता जानती है,
जनता का पैसा है, हाँ जनता का पैसा है।
अच्छा,
और वो चाहे ना, जब पेटी, जो पेटी बनाते हैं ना, उनको ही खरीद लेते हैं कि तुम वोट डालोगे, उनको ही खरीद लेते हैं कि कल जितना पैसा अगर तुम चुनाव में लगाओगे, प्रचार में लगाओगे, उतना हम पेटी खरीदने में लगा देंगे कि जाएंगे कहाँ पे। इसलिए
क्या कह रहे हैं?
तेल सो तिली में तो निकलता है ना, जनता का पैसा जनता में लगा देते हैं वो लोग।
अच्छा, सिंधिया जी का प्रभाव रहेगा इस जिले में?
बिल्कुल नहीं रहेगा, बिल्कुल नहीं रहेगा।
गढ़ माना जाता है।
माने मानने वो तो गद्दी चाहते हैं बस, गद्दी लेकर पहुंच गए वो वहाँ पे दिल्ली में पहुंच गए और नागरिक उड्डयन मंत्री बन गए वो तो।
अच्छा अच्छा, करप्शन को लेकर क्या लग रहा है आपको प्रदेश में?
हाँ, करप्शन कैसा मतलब हिंदी बोलो।
करप्शन मतलब जिसे कहते हैं ना भ्रष्टाचार, पैसा, घूसखोरी, ये।
बिल्कुल दिख रहा है, जो पटवारी पर भर्ती को ले लो, जो भी किसी भी बड़े अधिकारी के पास जाते हैं वो जब भी साइन करते हैं तो पैसा ले लेते हैं तब।
हम्म अच्छा, आपके साथ कोई घटना हुई है ऐसा?
वही तो है, लेकिन बताना नहीं चाहते किसी अधिकारी का, मतलब कोई भी मतलब ज़्यादा भी बात पड़ जाती है वो अधिकारी सस्पेंड भी हो सकता है, इसलिए हम
अच्छा, बताना नहीं चाहते। अच्छा अच्छा, अधिकारी को सस्पेंड नहीं करवाना चाह रहे।
हाँ बिल्कुल।
चलिए भैया, चलिए ठीक है, आप बताओ भैया, आप आप बता दो। हैं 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 चलिए आप बताइए, क्या माहौल है इस बार चुनाव में?
बढ़िया माहौल है पर अब माहौल बना रहता है तो हमारे मन में है वो बात तो है ही ना रही।
किसका माहौल है? नहीं मतलब काम काज हुए नहीं हुए सरकार में?
काम काज तो होते ही तो सरकार आई तो काम तो करेगी फिर काम को काम तो होता है सब काम करते ही है बढ़िया है।
अच्छा, बढ़िया चल रहा है, तो परिवर्तन चाह रहे हैं या फिर वही सरकार?
परिवर्तन चाह रहे पर परिवर्तन परिवर्तन क्यों हर साल पाँच साल की परिवर्तन होना चाहिए।
अच्छा, काम हो रहा है फिर भी परिवर्तन क्यों? अच्छा,
कोई भी पार्टी को परिवर्तन होना चाहिए उसी को नहीं जाना चाहिए। परिवर्तन हो तो अच्छा काम होगा।
चलिए आप भी बता दीजिए क्या माहौल है इस बार चुनाव को लेकर,
चुनाव के लिए कांग्रेस को सरकार बननी चाहिए।
क्यों लगता है?
कांग्रेस ने अठारह महीने में बहुत काम किया था।
क्या काम किया था?
कर्ज माफ़ कर दिए और सभी मानी जो वादा करे वो काम कर रहे थे वे, पर भी नहीं, कोई भरोसा नहीं है।
हाँ। हाँ। मामा जी की योजनाओं पर भरोसा नहीं है? साढ़े चार सौ रुपये कह रहे आप सिलेंडर दे दिया हमने।
नहीं, बिल्कुल नहीं मिला है, नहीं मिला है, किसी को नहीं मिला है।
अच्छा, नहीं मिला है? क्या कह रहे हैं, गए थे लेने आप?
बे हाँ, एजेंसी वाले से पूछी, बोले कि हमारा तो साढ़े बारह सौ का ही बिचेगा, हम नहीं दे रहे।
बोला ना मामा जी ने बोला है सर।
हाँ, बोल दी तो भी नो, नो करे, किसी ने नहीं दिया है, वहाँ से पैसा आ जाएगा तब हम देंगे।
अच्छा, मतलब आया ही नहीं, मामा जी ने ऐसे बोल दिया।
हाँ, वैसे ही बोल दिया।
अच्छा, ये जो लगातार होर्डिंग वगैरह पे जो एडवर्टीजमेंट चल रहा है, जो प्रचार चल रहा है, जो घोषणाएं चल रही है, उस पर कितना भरोसा है?
वो तो साहब पैसा है सो पैसा आते मैं चाहे तितनी छपवा लो चाहे तितनी लगवा दो, बातें कहाँ है वो बातें कुछ नहीं होने वाला है।
अच्छा। अच्छा, तो Kamalnath, Kamalnath क्यों चाह रहे हैं आप?
हाँ, वो तो जनता करेगी तो होगा। Kamalnath ने विकास किया है और विकास करेगा, भरोसा है उस पर।
अच्छा। अच्छा, डबल इंजन सरकार पे नहीं है?
हाँ, नहीं है, <laughs> नहीं है।
नहीं है। चलिए भैया, देखिए तमाम लोग यहाँ पर मौजूद थे गांव के और बातचीत करने की कोशिश करते थे क्या इस बार चुनाव में मुद्दे रहने वाले हैं, किसको लेकर वोट करेंगे। फिलहाल ग्वालियर हम पहुंच चुके हैं, ग्वालियर के बाद अब मुरैना में हैं और मुरैना के बाद आसपास के ज़िले में जाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या कुछ माहौल चल रहा है। इससे पहले हमने आपको भोपाल से तस्वीर दिखाई, इसके बाद भोपाल के आसपास जो ज़िले हैं वहाँ से दिखाई, लेकिन फिलहाल जो है वो ग्वालियर संभाग के आसपास जो है वो क्या कुछ माहौल चल रहा है लगातार जानने की और बताने की कोशिश करेंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।